कश्मीर घाटी में शांती भंग करने की फिराक में आतंकी हर वक्त बैठे रहते हैं मौका मिलते ही वो कई आतंकी घटनाओं को अंजाम दे भी देते हैं लेकिन जादा तर वो भारतिय सेना और सुरक्षा बलों की मुस्तैदी के कारण मारे जाते हैं या फिर पकड़े जाते हैं इसी कड़ी में भारतिय सेना और सुरक्षा बलों की रण माकरों को पिछले दो दिनों में बहुत बड़ी काम्याबियां हाथ लगी हैं आपको बता दे, पिछली दो दिनों में सेना और सुरक्षा बलो ने चार जिन्दा आतंकवादियों को अलग-अलग मुठ भीडों में धर्द बोचा है 19 जन्वरी को आतंकी संगठन जैशे मुहम्मद के दो आतंकी पकड़े गए पहला आतंकी जिसकी पहचान आयाज एहमद भट के रूप में हुई थी सूचना मिली थी कि आतंकी आयाज पुलिस के जवानों पर हमला कर उनके हत्यार लूटने की फिराक में था उससे पहले ही सेना और सुरक्षा बलो ने तलाशी अभ्यान शुरू कर दिया और जगे जगे नाकों पर चेकिंग की जाने लगी जिसके बाद आतंकी को गिरफतार कर लिया गया इसके पास से कई हत्यार और गोला बारूद भी बरामत किये गए वहीं दूसरे आतंकी रईस एमद मीर को उस वक्त पकड़ा गया जब वो ग्रनेट से हमला करने की फिराक में था बताये जा रहा है कि दोनों ही आतंकवादियों ने आतंकी संगठंजैशे मोहमत को हाल ही में जॉइन किया था वहीं एक दूसरी घटना में एक आतंकी ने सियारफिय बंगर पर अंधा धुन फायरिंग कर दी हमले में किसी को कोई भी नुकसान नहीं हुआ लेकिन आतंकवादी भी भागने में काम्याब रहा लेकिन अब उस आतंकवादी की सैना और सुरक्षा बल तलाशी कर रहे है वहीं इस घटना के ठीक अगले दिन यानि 20 जनवरी को भी सैना और सुरक्षा बलों की सैयुक टीमों ने बढ़गाओं के चडूरा इलाके में तलाशी अभ्यान चला कर दो और आतंकवादियों को पकड़ लिया पकड़े गए आतंकियों की पहचान जहांगीर एहमद नेकू के रूप में हुई है जिसके पास से कई हत्यार बरामद हुए वहीं एक और आतंकी पुलवामा के राचपुरा से पकड़ा गया जब सुरक्षा बलों ने एक संदिक दिव्यक्ति को रोक का तो वो वहां से भागने लगा और आतंकी ने नाके से भागने की कोशिश की और जवानों पर गोलिया चलाई आतंकी की पहचान राहिल शौकत डार की रूप में हुई आतंकी शौकत कुछ दिनों पहले अपने घर से लापता हो गया था अब उसे सेना और सुरक्षा बलों ने धर्द बोचा है और इन सभी पकड़े गए आतंकीयों की खिलाफ अब कड़ी कारिवाई की जा रही है घाटी में आतंक का फन को चलने के लिए सेना लगातार काम कर रही है और आतंकवादियों का पकड़ा जाना ये भी बताता है कि सेना बहुत हट तक आतंक की जड़ों को काट रही है आपका इस पूरी खबर पर क्या कहना है हमें कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं जै हिंद जै भारत अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन दबाना ना भूले अगर आप हमारी वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो और लाइक करना ना भूले